Hello friends, welcome back to my YouTube channel Pari health and beauty. आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कमजोरी दूर करने के कुछ घरेलू उपाय। लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए। कमजोरी दूर करने के लिए मैं जो होम रेमेडीज बता रही हूँ उसके लिए आपको सबसे पहले लेना है एक चम्मच शहद और इसमें सेम क्वांटिटी में ऐड करना है हल्दी। आपको एक चम्मच हल्दी इसमें ऐड करना है। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले। अब मैं आपको बताऊंगी कि आपको इसका सेवन कैसे करना है। आपको रोज़ाना दिन में एक बार इसका सेवन करना है और इसे खाने के बाद कुछ समय तक पानी ना पिए। हल्दी और शहद दोनों को औषधि के रूप में सालों से उपयोग किया जा रहा है। शहद में एंटीबायोटिक और एंटीबैक्टीरियल गुण मौजूद है जो शरीर को हेल्दी रखता है। अगर आप अपनी डाइट में इसे रोज़ाना शामिल करते हैं तो यह बॉडी को पर्याप्त एनर्जी देता है। यह बॉडी का स्टेमिना बढ़ाता है, वीकनेस की प्रॉब्लम को दूर करता है। शहद और हल्दी को रोज़ाना सेवन करने से पाचन क्रिया मजबूत होती है। यह लो ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है, गले की खराश की समस्या को दूर करता है। साथ ही यह डायबिटीज़ के पेशेंट के लिए भी बहुत ही अच्छा औषधि है। अगर आप वीकनेस की प्रॉब्लम से बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, अपने डाइट में इसे शामिल कीजिए और जो भी रिजल्ट हो, जो भी फ़ायदा हो इसे खाने के बाद मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए फेसबुक, व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम पे, ताकि उनको भी इसका बेनिफिट मिल सके। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you, bye bye, love you my all subscriber, my all viewer.